सब्सक्राइब कीजिए Sunaina macrame art and craft work को, साथ में बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा मेरे आगे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ माइक्रम का एकदम न्यू डिज़ाइन में और बहुत ही ब्यूटीफुल सा माइक्रम का फ़ोन होल्डर। तो यदि फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मटेरियल देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर का मैंने माइक्रम का थ्रेड लिया है, एक बंडल यहाँ पे मैंने थ्रेड लिए हैं। इसके बाद हमें मटका शेप के बीड्स चाहिए, पिंक एंड ग्रीन, और यहाँ पे चमकीले हमें इस तरह से बीड्स चाहिए स्काई कलर में। और इसके बाद फ्रेंड्स हमें ग्रीन कलर के यहाँ पे बेल्स चाहिए, कांटे वाले हमें यहाँ पे बीड्स चाहिए। तो ग्रीन, पिंक एंड ब्लू यहाँ पे मैंने तीन कलर के मैंने बीड्स का इस्तेमाल किए हैं। फोर इंच की हमें यहाँ पे रिंग चाहिए बास्केट के लिए, लाइटर एंड सीजर। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं फटाक से। तो फर्स्टली फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने कुछ कॉर्ड को मैंने कट कर लिए हैं सीजर से। तो यहाँ पे देखिए one two three four five six seven, total यहाँ पे सेवन यानी सात कॉर्ड मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने कट कर लिए हैं। और ये देखिए एक कॉर्ड हमारा जो है टू मीटर का है, एक कॉर्ड मैंने यहाँ पे दो मीटर में कट किए हैं। और इस तरह से फ्रेंड्स ये देखिए कॉर्ड को हमें फोल्ड कर लेना है और इसके बीच का जो पॉइंट है, हिस्सा है, बीच का पॉइंट हमें यहाँ पे इस तरह से देखिए इस तरह से पकड़ लेना है। और यहाँ पे इसको हमें क्या करना है, अभी देखिए ऐसे रख लेना है। बीच का जो पॉइंट है कॉर्ड का उसको हमें इस तरह से पकड़ के और यहाँ पे हम एक पिन लगा देंगे। ये देखिए ये हमें मेरे पास इस तरह का पिन है, इससे हम इस तरह से ये देखिए यहाँ पे सेट कर लेंगे। और इसके ऊपर अभी हमें फ्रेंड्स कॉर्ड को लगाना है, यानी जो बाकी हमारे कॉर्ड्स हैं ये देखिए टू मीटर्स के जो सिक्स कॉर्ड हैं उनको भी ये देखिए इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है। और ये बीच वाला जो पॉइंट है यहीं से फ्रेंड्स ये देखिए इस वाले कॉर्ड के ऊपर हमें ये देखिए इस तरह से लगाना है। अब डबल टाइम यानी दो बार हमें इस तरह से रैप कर लेना है ताकि जो कॉर्ड है हमारा दोनों तरफ आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए एक कॉर्ड मैंने लगा लिए हैं टू मीटर के। फिर से फ्रेंड्स यहाँ पे हम ये देखिए एक और कॉर्ड ले लेंगे और इसको भी देखिए बीच में से मैंने फोल्ड कर दिए हैं टू मीटर के कॉर्ड को। और जैसे हमने देखिए यहाँ पे ऊपर जो हमने कॉर्ड लगाया है वैसे ही सेम हम यहाँ पे दूसरे वाले कॉर्ड को भी लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हमें टू मीटर का जो कॉर्ड रहेगा उसको फोल्ड कर लेना है बीच में से और उसके बाद हमें इसी तरह से डबल टाइम रैप करके कॉर्ड को यहाँ पे हमें लगाना है।
तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सारे कॉर्ड्स को लगा लिए हैं। One two three four five six, total six cord है हमारे यहाँ पे, और ये वाला इसको लेके हमारे सेवन हो गए, यानी सात कॉर्ड यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में लगा के फाइनल कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा कॉर्ड है जिसके ऊपर हम कॉर्ड्स को लगाए हैं, ये देखिए इस कॉर्ड को हम यहीं से टर्न कर लेंगे फ्रेंड्स। और टर्न करने के बाद अभी हम पहले यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कॉर्ड को थोड़ा सा सेट कर लेंगे ताकि हमको कॉर्ड रैप करने में आसानी हो जाए। तो इस तरह से हम पिन लगा देंगे और ये सारे कॉर्ड्स को ये फोल्ड किए हुए कॉर्ड के ऊपर हम दो दो बार यानी डबल डबल टाइम अच्छी तरह से रैप करके लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स कॉर्ड को मैंने यहाँ पे सारे रैप कर लिए हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए मोती ले लिए हैं मैंने मटका वाले, तो ग्रीन एंड पिंक कलर के मैंने मोती लिए हैं। इसके बाद अब यहाँ पे देखिए ये जो कॉर्ड मैंने रैप की है, ये जो नीचे वाला कॉर्ड है इसको ले लेंगे और इसमें हम यहाँ पे मटका वाला जो ये ग्रीन कलर का मोती है, बीड्स है, इसको इस तरह से हमें कॉर्ड में डाल देना है। इसके बाद फ्रेंड्स अभी ऊपर की तरफ से ये वाला कॉर्ड लेना है फर्स्ट वाला, और यहाँ तक जो बीड्स हमने डाले हैं वहाँ तक हमें क्या करना है, कॉर्ड को एक एक कॉर्ड को हम दो दो बार डबल डबल टाइम लेके और रैप करेंगे नीचे तक, जहाँ तक हमने बीड्स मतलब जिस वाले कॉर्ड में हमने बीड्स डाला है वहाँ तक। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमने कॉर्ड रैप कर लिए। फिर से जो नीचे का लास्ट वाला कॉर्ड है इसमें हम फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे पिंक कलर का मटका वाला जो मोती है बीड्स है इसको डाल देंगे और ऊपर की तरफ से फिर से हम फर्स्ट कॉर्ड ले लेंगे और यहाँ पे मोती तक हम फिर से कॉर्ड को डबल डबल टाइम रैप करेंगे।
तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दो मोती मैंने लगा दिए हैं मटका वाले, इतना मैंने कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ से फिर से हम ऊपर से कॉर्ड ले लेंगे और ये जो कॉर्ड्स हमारे हैं सभी को हम फिर से रैप करेंगे डबल डबल टाइम। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने कॉर्ड्स को रैप कर लिए हैं और अभी यहाँ पे हम पिन हटा देंगे और एक तरफ का देखिए मैंने डिज़ाइन बना लिया है। अब हम दूसरी तरफ का जो कॉर्ड हमारा है छूटा हुआ है, अब दूसरी तरफ, तरफ हम डिज़ाइन को बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कॉर्ड को सेट कर लिया है पिन से। इस वाले कॉर्ड में जो ऊपर वाला कॉर्ड है इसमें हम फिर से ग्रीन कलर का फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जैसे बीड्स डाले हैं वैसे हम यहाँ पे भी एक बीड्स डाल देंगे, मोती डाल देंगे इस तरह से। और यहाँ से नीचे के तरफ से फ्रेंड्स ये देखिए कॉर्ड ले लेंगे, फोल्ड करेंगे। उसके बाद हम फिर से यहाँ पे जो हमने बीड्स लगाए हैं वहाँ तक कॉर्ड को डबल टाइम एक एक कर करके रैप करेंगे। तो अभी फ्रेंड्स हमने कॉर्ड यहाँ पे सारे रैप कर लिए हैं और फिर से इसी वाले कॉर्ड में जो हमने नीचे की तरफ से लाए थे जिसके ऊपर हमने कॉर्ड को रैप किए हैं उसी में हम देखिए एक मोती डाल देंगे पिंक कलर का, बीड्स डाल देना है मटका वाला। और नीचे की तरफ से हम कॉर्ड ले लेंगे और इसके ऊपर हम फिर से ये सारे कॉर्ड्स को हम यहाँ तक रैप कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने सारे कॉर्ड्स को अच्छी तरह से यहाँ पे डबल टाइम रैप कर लिए हैं। फिर से यहाँ पे फ्रेंड्स नीचे से फिर से एक कॉर्ड लेना है और इसके ऊपर ये देखिए इसके ऊपर हमें ये सारे जो हमारे कॉर्ड्स हैं जैसे हमने यहाँ पे रैप किए थे वैसे ही यहाँ पे भी हमें एक लाइन बिना बीड्स का ही पूरा रैप करके अच्छी तरह से ले लेना है।
तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि दोनों तरफ हमने सेम बीड्स लगा के और एक जैसे ही कॉर्ड्स को टर्न कर करके रैप करके और इतना हमने जो डिज़ाइन है बराबर में दोनों तरफ बना के कंप्लीट कर लिए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने चमकी वाली ये छोटी मैंने मोती ली है, ये देखिए इस तरह की इसमें चमकियाँ लगी हैं। अब यहाँ पे हम लगाने वाले हैं, तो ये जो हमारे कॉर्ड्स हैं इनमें अभी हमें लगाना है। तो यहाँ से देखिए नीचे से मैंने एक कॉर्ड लिया है और इस कॉर्ड को हम यहाँ पे मेल्ट करेंगे थोड़ा सा और नुकीला सा बना लेंगे ताकि इसमें से जो बीड्स है अच्छी तरह से पास हो जाए। तो एक बीड्स ये देखिए इस तरह से मैंने डाल दिए हैं। फिर से हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बीड्स डालने के बाद हमें एक कॉर्ड जो है उसको छोड़ देना है। बीड्स के डालने के बाद हमें एक कॉर्ड छोड़ देना है। उसके बाद जो थर्ड नंबर का कॉर्ड है फ्रेंड्स उसमें हम बीड्स डालेंगे। तो यहाँ पे हम फिर से कॉर्ड को इस तरह से नुकीला बना लेंगे और इसमें बीड्स डाल देंगे। बीड्स का जो हॉल है वो थोड़ा छोटा है, इसीलिए मैं यहाँ पे कॉर्ड को थोड़ा सा नुकीला सा बना के और उसमें बीड्स डाल रही हूँ। फिर से देखिए एक कॉर्ड छोड़ के हमें फिर से इस तरह से बीड्स डालना है कॉर्ड में। ये देखिए फिर से हम एक कॉर्ड छोड़ देंगे। अभी जो लास्ट वाला हमारा कॉर्ड है इसमें हम फिर से बीड्स डाल देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने टोटल फोर बीड्स मैंने इस तरह से डाल दिए हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो बीच बीच में हम इस तरह का फोर बीड्स डालेंगे, ये जो हमारा डिज़ाइन रहेगा उनके बीच बीच में रहेगा, जिससे कि डिज़ाइन का जो लुक है वो अच्छी तरह से हमें समझ में आएगा। इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पे बीड्स मैंने लगाए हैं, मोती लगाए हैं। अब देखिए इस तरह से हम कॉर्ड को टर्न करेंगे और फिर से हम एक एक कॉर्ड को इस तरह से डबल डबल टाइम रैप करते हुए नीचे की तरफ बढ़ेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे कॉर्ड मैंने रैप कर लिए हैं और यहाँ से हम फिर से देखिए कॉर्ड ले लेंगे ऊपर से और इसके ऊपर हम अभी सारे कॉर्ड्स के जो नीचे वाले एक एक कॉर्ड है इन सभी को हम फिर से रैप करने वाले हैं डबल डबल टाइम। तो अभी मैंने यहाँ पे कॉर्ड को रैप कर लिए हैं। फिर से देखिए ऊपर की तरफ से मैंने एक कॉर्ड ले लिए हैं और इसमें हमें मोती डाल देना है, ये ग्रीन वाला। और ग्रीन वाली मोती डालने के बाद फिर से हम नीचे के जो कॉर्ड्स हैं सबको हम फिर से डबल डबल टाइम यहाँ पे रैप कर लेंगे।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स मोती वाली लाइन हमारी कंप्लीट हो गई है। फिर से यहाँ से हम कॉर्ड ले लेंगे और इसमें हम पिंक वाली मोती डाल देंगे। ये जो पिंक वाली मटका बीड्स है इसको डाल देंगे और फिर से इस कॉर्ड को हम नीचे की तरफ बढ़ाते हुए और सारे कॉर्ड को इसके ऊपर हम रैप कर लेंगे डबल डबल टाइम। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बीड्स वाले जो कॉर्ड्स थे हमारे रैप हो चुके हैं। अभी नीचे से हम फिर से देखिए इस कॉर्ड को ले लेंगे और इसको टर्न करके अभी सारे कॉर्ड्स को फ्रेंड्स हम यहाँ पे टू टू टाइम रैप कर लेंगे ऊपर की तरफ से। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे हमने दो मोती लगा के यहाँ पे कॉर्ड्स को रैप कर लिए। इसी बाद यहाँ तक लाने के बाद कॉर्ड को टर्न करके सारे कॉर्ड्स को रैप कर लिया। अब ये जो कॉर्ड है फ्रेंड्स ऊपर वाला, इसमें हम फिर से क्या करेंगे, ग्रीन कलर की यहाँ पे मोती डाल देंगे, बीड्स डाल देंगे इस तरह से और नीचे से कॉर्ड ले लेंगे और टर्न करके अभी हम सारे कॉर्ड्स को रैप करेंगे। तो जैसे हमने ऊपर डिज़ाइन बनाए हैं फ्रेंड्स, सेम उसी तरह से हम यहाँ पे भी डिज़ाइन को बना लेंगे। अब ग्रीन के बाद हम पिंक बीड्स डाल के और डिज़ाइन को बना लेंगे। तो अभी यहाँ पे फ्रेंड्स इस तरह से हमारी सेकेंड लाइन की जो बीड्स पिंक वाली वो लाइन भी हमारी कंप्लीट हो गई है। इस बार फिर से हम नीचे से इस तरह से कॉर्ड ले लेंगे और फिर हम सारे कॉर्ड्स को डबल टाइम जितने भी हमारे कॉर्ड्स है ऊपर तक हम सारे कॉर्ड्स को रैप कर लेंगे।
तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी सेकंड वाली डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गई है। और अभी यहाँ पे नीचे की तरफ फिर से देखिए मैंने फोर बीड्स यहाँ पे, जैसे यहाँ पे मैंने डाले थे एक एक कॉर्ड छोड़ छोड़ के बीड्स, वैसे यहाँ पे मैंने फोर बीड्स फिर से लगा लिए हैं। अब सेम यही दोनों डिज़ाइन हम फिर से क्या करेंगे, नीचे की तरफ फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे हमने बनाए हैं वैसे ही कॉर्ड को ये देखिए इस तरह से नीचे की तरफ से करके और एक एक कॉर्ड को हम रैप करते जाएंगे। रैप करने के बाद फिर से हम देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ऊपर की तरफ से कॉर्ड लेना है और फिर से हम रैप करेंगे फ्रेंड्स। एक एक करके कॉर्ड्स को हमें रैप करना है। तो यहाँ पे देखिए सेकेंड लाइन भी मैंने रैप कर ली है। इसके बाद फिर से हम ग्रीन कलर का यहाँ पे ये देखिए स्टार्टिंग में एक बीड्स डाल देंगे और फिर हम सारे कॉर्ड्स को नीचे के जितने भी हमारे कॉर्ड्स हैं उनको हम फिर से डबल डबल टाइम यहाँ पे अच्छी तरह से रैप कर देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इस तरह से रैप कर लिए फ्रेंड्स। फिर से ऊपर के तरफ से कॉर्ड ले लेंगे और इसमें हम पिंक वाले इस बीड्स को डाल देंगे, मटका वाले को, और इसके ऊपर हम फिर से ये सारे कॉर्ड को रैप कर लेंगे। तो ये देखिए दो लाइन हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है बीड्स वाले, इस तरह से रैप कर लिया अच्छी तरह से। जैसे हमने ऊपर की तरफ डिज़ाइन बनाए फ्रेंड, सेम उसी तरह से हम यहाँ पे भी बनाएंगे। अब इस वाले कॉर्ड को हम इस तरह इस तरह से टर्न करेंगे और ये ऊपर के सारे कॉर्ड्स को हम डबल टाइम यहाँ पे रैप कर देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बीड्स वाले जो हमारे कॉर्ड्स थे रैप हो चुके हैं। फिर नीचे की तरफ से इस तरह से कॉर्ड ले लेना है एक, और इसके ऊपर हम ये ऊपर वाले सारे कॉर्ड्स को डबल टाइम यहाँ पे रैप करके पूरा अच्छी तरह से ले लेंगे। तो अभी यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए फिर से डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे मैंने कॉर्ड्स में, जैसे यहाँ पे हमने बीड्स डाले थे एक एक कॉर्ड छोड़ छोड़ के, तो फोर बीड्स मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। फिर हम कॉर्ड को इस तरह से टर्न करेंगे नीचे की तरफ, इसके ऊपर हम सारे कॉर्ड्स रैप करेंगे। और ये जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स, जो मैंने आपको तीन बना के दिखाए हैं, सेम डिज़ाइन हम नीचे की तरफ बना के और इसे पूरा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने पूरा कर लिया है। तो टोटल हमने यहाँ पे फ्रेंड सिक्स डिज़ाइन बना लिए हैं और इस तरह से अभी यहाँ पे हमें जॉइंट करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए जो हमने बीड्स लगाए इसका जो होल है काफ़ी कम है, तो डबल यहाँ पे कॉर्ड उसमें नहीं जा सकता। तो यहाँ पे मैं इस बीड्स का इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो इसकी जगह पे यहाँ पे देखिए मैंने कांटे वाले मैंने ब्लू कलर के यहाँ पे बीड्स ले लिए हैं। इसका हॉल जो है बड़ा है, जिसमें से दोनों तरफ के कॉर्ड हमारे आसानी से पास हो जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे भी हमें सेम जैसे हम हमने ऊपर वाले जो चमकीले बीड्स हैं जैसे हमने कॉर्ड में डाले थे वैसे ही यहाँ पे हम फोर बीड्स डाल देंगे एक एक कॉर्ड को छोड़ के। ये देखिए इस तरह से।
तो मैंने यहाँ पे फोर बीड्स को कॉर्ड में डाल दिए हैं। तो एक तरफ फ्रेंड्स हमारे हो गए फोर बीड्स। अब जो दूसरी तरफ के फ्रेंड्स हमारे जो कॉर्ड छूटे थे उनको हमें क्या करना है, यहाँ इस तरफ भी एक एक कॉर्ड छोड़ छोड़ के और एक एक कॉर्ड जो है बीड्स में से हमें इस तरह से पास कर लेना है। ये देखिए फिर से एक कॉर्ड छोड़ देना है, उसके आगे का कॉर्ड लेना है और इस कॉर्ड को दूसरी तरफ का जो कॉर्ड है उसको भी हम बीड्स में से इस तरह से पास कर देंगे। अब ये लास्ट वाला कॉर्ड रह गया है, इसको भी हमें बीड्स में से पास कर लेना है, निकाल लेना है। ये देखिए एकदम अच्छी तरह से जो है यहाँ पे दोनों तरफ के कॉर्ड्स बीड्स में अच्छी तरह से हमारे आ गए हैं। अब इस तरह से हमें सारे कॉर्ड्स को बराबर में अच्छी तरह से ये देखिए खींच लेना है और अभी हम यहाँ पे इसको पैक करेंगे अच्छी तरह से। अब इस फ्लावर को हम इस तरह से बैक के तरफ कर लेंगे, पीछे के तरफ। और यहाँ पे अभी क्या करना है फ्रेंड्स, दोनों तरफ की जो कॉर्ड हैं उनकी जोड़ी लगाते हुए और हम कॉर्ड को यहाँ पे एक एक नॉट लगा के टाइट टाइट और छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से। अभी देखिए जो बीड्स वाले कॉर्ड है दोनों तरफ के एकदम टाइट इस तरह से खींच के एकदम से हमें नॉट लगा लेना है। फिर जो दोनों तरफ के छूटे हुए कॉर्ड है उनको भी ले लेना है और एकदम टाइट इस तरह से खींच के नॉट लगा लेना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने पैक कर लिए हैं इस फ्लावर को। इसके बाद फ्रेंड्स एक छोटा सा हमें कॉर्ड ले लेना है और इसको मैंने देखिए इस तरह से डबल कर लिया है। और यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, ये देखिए जो फ्लावर का जो पॉइंट है वहाँ से हमें इस कॉर्ड को डबल करके इस तरह से निकालना है। ये देखिए कॉर्ड को डबल करना है और इस तरह से सीजर की मदद से ये जो फ्लावर है उसके पॉइंट से हमें इस तरह से कॉर्ड को निकाल लेना है और टाइटली खींच लेना है। ये देखिए इस तरह से मैंने खींच लिए। अब इसमें हम डालेंगे बीड्स। तो यहाँ पे मैंने देखिए ग्रीन कलर के मैंने बीड्स ले लिए हैं और जो देखिए सेकंड वाला जो फ्लावर है उसका जो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से पॉइंट है उसमें से हम इस कॉर्ड को इस तरह से निकाल देंगे और निकालने के बाद टाइटली हमें इस तरह से खींचना है। और यहाँ पे देखिए बीड्स के जस्ट बगल में से हम इस कॉर्ड को इस तरह से रैप कर देंगे, टाइटली रैप करेंगे ताकि जो बीड्स है दोनों फ्लावर के पॉइंट पे अच्छी तरह से फिक्स हो जाएगा।
ये देखिए इस तरह से पकड़ लेना है और कॉर्ड को खींच लेना है। तो दोनों फ्लावर के बीच में देखिए हमारा बीड्स बहुत ही अच्छी तरह से फिक्स हो गया है। फिर से अभी यहाँ पे फ्रेंड्स कॉर्ड में हम फिर से एक बीड्स डाल देंगे और आगे वाला जो फ्लावर है उसको भी देखिए यहाँ पे उसके पॉइंट को थोड़ा सा कॉर्ड जो है उसको ढीला कर देंगे, उसमें से हम इस कॉर्ड को पास कर देंगे। ये देखिए नीचे की तरफ कर लिया। फिर से जस्ट जो बीड्स है उसी के बगल से हम कॉर्ड में से इस तरह से कॉर्ड को रैप करेंगे, टाइटली खींच के रैप कर लेंगे। तो अभी सेकंड वाली बीड्स को भी मैंने यहाँ पे इस तरह से लगा दिए हैं फ्रेंड्स। इसी तरह से हम बाकी बीड्स को यहाँ पे लगा लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि मैंने फाइव बीड्स लगा दिए हैं। अभी लास्ट में हमें देखिए एक और बीड्स लगाना है, तो टोटल यहाँ पे हमारे सिक्स बीड्स हो जाएंगे। तो देखिए सेकंड वाले कॉर्ड को भी हमें बीड्स में से इस तरह से निकाल लेना है और टाइटली हमें इस तरह से खींचना है। ये देखिए एकदम बीच में अच्छी तरह से जो है बीड्स हमारे आ चुके हैं फ्लावर के। कॉर्ड को हम पीछे की तरफ कर लेंगे और टाइट एकदम खींच के यहाँ पे हमें नॉट लगा लेना है। ये देखिए दोनों कॉर्ड में हमें टाइटली खींच के अच्छी तरह से नॉट लगा लेना है। ये देखिए अभी एक और नॉट लगा लेंगे, टू नॉट हम यहाँ पे इस तरह से लगा देना है। कॉर्ड को हम हाफ हाफ इंच पे सीजर से कट कर देंगे और उसके बाद इन कॉर्ड्स को हम मेल्ट करेंगे लाइटर से और पीछे की तरफ इन्हें चिपका देना है। सो इस तरह से फ्रेंड्स ये देखिए हमारा फ्लावर पूरा बनके अच्छी तरह से हो गया है कंप्लीट। अब नीचे की बारी आती है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे बास्केट के लिए रिंग। तो यहाँ पे मैंने फोर इंच की रिंग ले ली है और यहाँ पे नीचे हमें लगाना है। तो सारे कॉर्ड को हम रिंग में इस तरह से डाल देंगे और यहाँ पे नीचे की तरफ से फ्रेंड्स एक एक कॉर्ड हमें रिंग के ऊपर डबल टाइम रैप करके लेना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा हमें बिल्कुल भी कॉर्ड को खींचना नहीं है, आराम आराम से एक एक कॉर्ड ले लेना है और रिंग के ऊपर हम दो दो बार इस तरह से आराम आराम से रैप करके लेंगे। तो दोनों तरफ के जो फ्रेंड्स कॉर्ड हैं हमें इसी तरह से डबल डबल टाइम रैप करके लेना है रिंग के ऊपर।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे रिंग के ऊपर हमने डिज़ाइंस के जितने भी कॉर्ड्स थे सबको यहाँ पे एक एक करके अच्छी तरह से रैप कर लिए हैं। सारे कॉर्ड्स आ गए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे देखिए एक मीटर का मैंने कॉर्ड लिया है, वन मीटर का। इसको मैं डबल करूँगी इस तरह से। और यहाँ पे देखिए एक तरफ मैंने जो पिंक वाला बीड्स था उसमें से कॉर्ड निकाल लिया है और उसको मैंने रिंग पे अटैच कर लिया ताकि जो हमारा बास्केट है नीचे की तरफ बिल्कुल भी झुके नहीं, इसलिए यहाँ से मैंने कॉर्ड निकाला है ताकि बैलेंस बना रहे फ्लावर का, ऊपर का और बास्केट का। तो यहाँ पे देखिए जो पिंक वाला बीड्स है इसमें से मैं इस कॉर्ड को थोड़ा सा मैंने लाइटर से कॉर्ड को नुकीला कर लिया है और इस बीड्स में से मैं इस तरह से निकाल लूँगी। और उसके बाद इस कॉर्ड को मैं रिंग पे अटैच करूँगी ताकि जो बैलेंस है रिंग का और फ्लावर का वो अच्छी तरह से यहाँ पे बैठ जाए, मतलब बास्केट बनने के बाद नीचे की तरफ झुके नहीं, इसलिए यहाँ पे मैंने देखी इस कॉर्ड को अटैच कर रही हूँ। तो इस तरह से हम इस कॉर्ड को भी, दोनों कॉर्ड को रिंग के ऊपर डबल डबल टाइम रैप कर लेना है। और इसके बाद फ्रेंड्स अब बारी आती है ये जो रिंग है इसमें अलग से कॉर्ड लगाने की। तो यहाँ पे देखिए मैंने वन मीटर का कॉर्ड लिया है, इसको मैं डबल करूँगी इस तरह से और रिंग के ऊपर हमें इस तरह से लगा देना है और एक एक बार हम दोनों तरफ से कॉर्ड को रिंग के ऊपर रैप करेंगे। ये देखिए एक कॉर्ड मैंने लगा लिया, फिर से हम सेकंड कॉर्ड लेंगे फ्रेंड्स, इसको भी मैं डबल करूँगी, वन मीटर का ही कॉर्ड है मेरे पास, और इस तरह से रिंग पे मैं डबल करके लगा लूँगी और साइड से भी एक एक बार मैं कॉर्ड को रैप कर दूँगी। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम यहाँ पे जितना हमारी रिंग खाली है यहाँ पे हम एक एक कॉर्ड रिंग के ऊपर बारी बारी से लगा के ले लेंगे। सो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे रिंग के ऊपर मैंने कॉर्ड्स को लगा लिए हैं। तो यहाँ से हम काउंटिंग कर लेंगे तो one two three four five six seven eight nine, टोटल मैंने फ्रेंड्स यहाँ पे नाइन कॉर्ड ही लगाया है। क्यों लगाया है मैं भी आपको बताती हूँ, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जो कॉर्ड लगाए थे डिज़ाइन में, तो टोटल हमने सेवन कॉर्ड लगाए थे। तो यहाँ पे हमें जोड़ी चाहिए होता है, यानी फोर फोर कॉर्ड्स हमें चाहिए होता है नॉट लगाने के लिए। इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मैंने नाइन कॉर्ड ही लगाए हैं। तो यहाँ पे नाइन कॉर्ड लगाने के बाद फ्रेंड्स हमें फोर फोर कॉर्ड्स मिल जाएंगे बास्केट को बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने फोर कॉर्ड ले लिए हैं इस तरह से, और यहाँ मैंने स्टार्ट कर दिए हैं सिंपल स्क्वायर नॉट लगाना, यानी मैं यहाँ से अभी बास्केट की बुनाई कर रही हूँ। तो इस तरह से हम फोर फोर कॉर्ड लेंगे और नॉट लगाएंगे। मैंने अपने सभी वीडियो में जब भी मैंने कोई मिरर वॉल हैंगिंग बनाई है, फ्लावर वॉल हैंगिंग बनाई है या फ़ोन होल्डर ही मैंने बनाया है, सभी में मैंने आपको बास्केट बनाना बताया है फ्रेंड। वही प्रोसीजर है, उसी तरह से हमें यहाँ पर भी बास्केट की बुनाई करनी है। फोर फोर कॉर्ड को लेते हुए सिंपल स्क्वायर नॉट जो है राउंड में लगाते जाएंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पे एक राउंड मैंने नॉट लगा के कंप्लीट कर दिए हैं। अब सेकेंड राउंड में आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने फिर से फोर कॉर्ड ले लिए जो हमारे ऊपर नॉट लगे हैं। तो दोनों तरफ के नॉट में से मैंने दो दो कॉर्ड लिए, हमें फोर कॉर्ड्स मिल गए। और इस तरह से फोर कॉर्ड की मदद से हम यहाँ पे नॉट लगाएंगे। तो सेकेंड राउंड में फ्रेंड्स हमारा इसी तरह से रहेगा, जो हमने ऊपर की तरफ नॉट लगाए हैं उनमें से दो दो कॉर्ड लेके, टू टू कॉर्ड्स लेके, और इस तरह से सिंपल स्क्वायर नॉट हमें राउंड में लगाते जाना है फोर फोर कॉर्ड की मदद से। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी सेकेंड राउंड भी नॉट लगा के कंप्लीट हो चुकी है। अभी थर्ड लाइन में फ्रेंड्स यहाँ पे हम लगाएंगे बीड्स। तो कांटे वाले मैंने बीड्स ले लिए हैं ग्रीन वाले, और यहाँ पे जो नॉट हमारे बने हैं उन्हीं में से देखिए मैंने दो दो कॉर्ड मैंने दोनों तरफ से ले लिए हैं, फोर कॉर्ड्स। अब यहाँ पे बीच में मैंने दो कॉर्ड्स में मैंने एक बीड्स डाल दिए हैं और साइड वाले एक एक कॉर्ड को लेके हम यहाँ पे बीड्स के बाद सिंपल स्क्वायर नॉट लगा देंगे। फिर से आगे के फिर से हम देखिए नॉट में से कॉर्ड ले लेंगे, दो कॉर्ड मैंने पहले ले लिया है, इसमें हम बीड्स डाल देंगे इस तरह से। ये देखिए एक मैंने बीड्स डाल दिए हैं और जो ये साइड वाले एक एक कॉर्ड हैं इन इनकी मदद से हम बीड्स के बाद नॉट लगा देंगे। सिंपल स्क्वायर नॉट लगाना है हमें यहाँ पे बीड्स के बाद। ये देखिए इस तरह से।
बहुत ही फ्रेंड्स ये आसान है नॉट लगाना। आप मेरे चैनल पे जा सकते हो, मेरे चैनल पे जो बेसिक नॉट की वीडियो भी है आप उसे भी देखेंगे तो काफ़ी आपको समझ जाएगा। जो नए हैं, जो लोग सीख रहे हैं, उनको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। मेरे चैनल पे बेसिक नॉट की वीडियो भी है, आप मेरे चैनल पे जाइए देखिए। मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को मेरे लाइक एंड शेयर भी करिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे कॉर्ड में बीड्स डाल के और हमें नॉट को लगा के ले लेना है फोर फोर कॉर्ड की मदद से। तो अभी यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए बीड्स वाला जो राउंड है हमारा कंप्लीट हो गया है। अभी नीचे की तरफ हम पिंक कलर का बीड्स लगाएंगे। तो यहाँ पे हम फिर से नॉट में से कॉर्ड ले लेंगे इस तरह से और ये पिंक वाले बीड्स को हम कॉर्ड में डाल देंगे। फिर ये साइड वाले के कॉर्ड को चलाते हुए और बीड्स के बाद हम सिंपल स्क्वायर नॉट लगा लेंगे। ये देखिए जैसे ऊपर हमने बीड्स डालने के बाद नॉट लगाए हैं वैसे ही हम फिर से लगा लेंगे। फिर से हम फोर कॉर्ड ले लेंगे फ्रेंड्स और बीच वाले कॉर्ड में हमें दोनों में एक बीड्स डालना है इस तरह से और ये साइड वाले एक एक कॉर्ड को लेके नॉट लगा लेना है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स बीड्स को डाल के और हमें यहाँ पे नॉट लगा के राउंड को कंप्लीट करते जाना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने पूरे बास्केट की बुनाई कर ली है, ग्रीन एंड पिंक कलर के बीड्स को लगाते हुए पूरा फाइनल कर लिया है। और अभी यहाँ से हम काउंटिंग कर लेंगे तो one two three four five six seven, यहाँ पे सेवन लाइन आपको इस तरह से क्रॉस में काउंटिंग करना है, तभी आपको समझ में आ जाएगा कि आपने कितने बीड्स लगाए हैं। पिंक वाले फोर लाइन और यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ टू लाइन मैंने ग्रीन लगा लिए, ऊपर की तरफ एक लाइन मैंने लगाए हैं। तो इस तरह से मैंने पूरे बास्केट की यहाँ पे फ्रेंड्स बुनाई कर ली है। अब इसको हम नीचे की तरफ पैक करेंगे। तो एक यहाँ पे जो नीचे का जो कॉर्ड है फ्रेंड्स, इसी में से हम एक बड़ा सा कॉर्ड ले लेंगे और उसी की मदद से हम सारे कॉर्ड को यहाँ पे अच्छी तरह से इस तरह से टाइटली रोल करके लेंगे। एक से डेढ़ इंच तक आपको सारे कॉर्ड्स को रोल करना है और एकदम टाइट करना है। और जब उतना कंप्लीट हो जाए तो जो एक्स्ट्रा कॉर्ड रहेगा उसको हम सीजर से हाफ इंच पे कट कर देंगे। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ, इस तरह से कट कर लेना है। फिर इस कॉर्ड को हम ये देखिए मेल्ट करेंगे लाइटर की मदद से और चिपका देंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे पूरा बास्केट देखिए अच्छी तरह से पैक कर लिया है, कंप्लीट कर लिया। इसके बाद अभी बास्केट कंप्लीट करने के बाद, पैक करने के बाद ये जो नीचे वाला कॉर्ड है आप अपनी इच्छा के अनुसार फोर फाइव सिक्स यानी छोटा बड़ा अपनी इच्छा से कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने फोर इंच पे जो है ये नीचे वाले कॉर्ड को मैंने कट कर लिए हैं, बड़ा था इसलिए मैंने फोर इंच पे कट किए हैं।
यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर के देखिए बेल्स ले लिए हैं। आपको पहले भी मैंने सारी वीडियोस में बेल्स वगैरह लगाना बताया है। वैसे ही फ्रेंड्स दो कॉर्ड लेना है, एक कॉर्ड में हमें बेल्स डालना है और एक को साथ में रख के मेल्ट कर लेना है, यानी दोनों को मेल्ट करना है और इस तरह से एक दूसरे के साथ चिपका देना है। फिर हमें दो कॉर्ड लेना है फ्रेंड्स, एक में हमें बेल्स डालना है, उसके बाद दोनों को मेल्ट करना है, साथ में चिपका देना है। तो इसी तरह से यहाँ पे हमें कॉर्ड्स में, सभी कॉर्ड्स में जो है बेल्स को डाल के और स्टिक कर लेना है अच्छी तरह से। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ मैंने कॉर्ड्स में बेल्स डाल दिए हैं, पूरा हमारा देखिए कंप्लीट हो चुका है। अब लास्ट में बारी आता है फ्रेंड्स इसको हैंग करने के लिए, यहाँ पे हैंगर बनाने के लिए, क्योंकि ये देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट है हमारा। तो यहाँ पे हम देखिए एकदम सीधा ये जो हमने बीड्स लगाए उसके जस्ट एकदम ऊपर सेंटर में ही हमें क्या करना है, यहाँ पे कॉर्ड में थोड़ा सा गैप करना है। ये देखिए इस तरह से हम गैप कर लेंगे और हाफ मीटर का मैंने कॉर्ड ले लिया जिसको मैंने डबल किया है और इसको हम सीज़र की मदद से यहाँ से पास कर देंगे। कॉर्ड को डबल ही पास करना है और इसमें से ये देखिए इस गैप में से हमें दोनों कॉर्ड को पास करके निकाल लेना है और टाइटली खींच लेना है। और इसके बाद अभी हम यहाँ पे जो है नॉट लगाएंगे इस तरह से। ये देखिए इस वाले कॉर्ड को इस हाथ में पकड़ना है और इसकी मदद से इस कॉर्ड के ऊपर हमें कॉर्ड को चलाना है। ये देखिए एक बार मैंने नीचे से निकाल लिया है, फिर से हम इस कॉर्ड के ऊपर से निकालेंगे, फिर इसके नीचे से कॉर्ड को निकालेंगे, फिर से ऊपर से निकालेंगे, फिर नीचे से एक बार कॉर्ड को निकालेंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स जो हमने हाथ में पकड़ रखे है कॉर्ड उसकी एक बार ऊपर से और नीचे से हम कॉर्ड को निकाल के और यहाँ पे जो है नॉट को तैयार कर लेंगे। ये जो हुक है फ्रेंड्स ये हमारा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बिना हुक का हम इसे हैंग नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे जो है हुक भी तैयार कर लिए। ये देखिए पूरा हमने कंप्लीट कर लिया है। One two three four five six seven eight. आपको जो हुक है एट से टेन तक ही नॉट आपको लगाना है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है। तो आप यहाँ पे टेन नॉट भी लगा सकते हैं। एक्स्ट्रा कॉर्ड को हम कट कर देंगे, उसको मेल्ट करेंगे, कॉर्ड को पीछे की तरफ चिपका देना है हमें। ये देखिए अब यहाँ पे हम दूसरी तरफ जो हमारा ये देखिए दूसरी तरफ का जो ये कॉर्ड है यहाँ पे इसको निकालेंगे। जो हमारा कॉर्ड है बचा हुआ यहाँ से हमें निकाल देना है। पास कर लेंगे दूसरी तरफ से और टाइटली हमें खींच लेना है। ये देखिए एकदम आगे अच्छी तरह से हमारा हुक बन गया है। ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है ये भी। और फिर से इस कॉर्ड को फ्रेंड्स यहीं से देखिए बगल वाले में जो बगल वाला कॉर्ड है वहाँ से हम निकाल लेंगे। एक ही जहाँ से हमने देखिए कॉर्ड को पास किया वहीं से नहीं निकालना है, उसके बगल से निकालना है। ये देखिए उसके बाद इस तरह से हम नॉट बना देंगे टाइटली खींच के।
ये देखिए हमारा एकदम परफेक्ट यहाँ पे जो है हुक बन के कंप्लीट हो गया है। एक्स्ट्रा कॉर्ड हमने कट कर दिया। अब इसको मेल्ट करेंगे और पीछे की तरफ चिपका देंगे। ये देखिए चिपक गया अच्छी तरह से और हमारा ये जो फ़ोन होल्डर है फ्रेंड्स बन के पूरा अच्छी तरह से कंप्लीट हो गया। बहुत इजी है और बहुत ही सुंदर बन के आया है। सो फ्रेंड्स, अब आप इस माइक्रम के फ़ोन होल्डर को देख सकते हैं कि ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। बहुत ही सुंदर आया, एकदम फ्लावर डिज़ाइन में है, न्यू पैटर्न में है और बहुत ईजी है फ्रेंड्स। आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। आई होप आपको भी पसंद आएगा। तो वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, ढेर सारा कमेंट करिए, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। So thank you for watching, bye bye.